हेलो गाइस कैसे हो आप सब मेरे चैनल पर आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज मैं आपके लेके आई हूं मलाई से गी बनाना यह मेरी 15 दिन की मलाई है अब चलो में इसको चार में कर लेती हूं कि यह देखिए कितने अच्छे से माखन ऊपर आ गया है अब हम इसको एक अलब बर्तन में निकाल लेंगे और जो हमारा थोड़ा और बैटर बचा हुआ है हम उसको भी इसी तरह से बना लेंगे थोड़ा-थोड़ा थंड़ा थंड़ा पानी डाल कर देखिए कितने अच्छे अब हम इसमें थोड़ा थंड़ा पानी डाल कर इसको एक बार दूल लेंगे ताकि इसमें जो खटास पने थोड़ा सा बहार निकल जाए इसके बाद हम इसको गी बनाने के लिए तयार करेंगे आप चाहे तो इसको बटर बना कर भी रख सकते हो लेकिन मैं इसका स्रीफ घी Mhm getting extra. अब मैं इसको थोड़ा थंडा पानी में लाल लिए है अब मैं इसको अक्फार से वस्ख लर्ग दिया है अब मैंने यह वस्ख करके लक दिया है अब मैं यह तुअर्मास कालूंडा लूँ कुरूंタ क्रिवाण इसको आप पोगा लोंगे यह देखिए यह अच्छे से अब बन गया है इसे थोड़के ठेंदा हो रहेंगे पिर हम इसको छान लेंगे और ध्यान रहें कि सीधा किसी कांच के बर्तन में ना चाने अब हम इसको छान लेंगे इसी तरह से भी सबको छान लोगी अगर आपको यह मेरे वीडियो अच्छा लागा हो तो प्लीजी से लाइक करें शेयर करें और एक मेरे चैनल को सबस्राइब करें थैंक यू बाई बाई